नमस्कार दोस्तो हिंदी-nyukefeist में आपका स्वागत है। दोस्तो भारत के लिए आज बहुत बड़ा दिन है। बहुत ज़्यादा खुशी का दिन है भारत के financial अर्थ तंत्र के लिए एक अच्छी ही नहीं जो जा रही है। दरसल दोस्तो खबर ये है। कि भारत का जो शेयर मार्केट है बॉम्बे स्टॉक एक्षेंज बीएससी वो उसने आज अपने 5 ट्रिलियन के मार्क को छू लिया है 5 ट्रिलियन अपने आप में बहुत बड़ा नमबर होता है दोस्तों इसने आज अपने जो हाई बनाया है जो मार्केट में एक हाई एक लो होता है तो मार्केट में आज अपने आपको हाई लेवल पर ले गया जिसकी валुएशन टॉटल मार्केट की वैलू 5 ट्रिलियन डालर की हो गई है दोस्तों ये लोगों का सपना है हमारा भी सपना था आज भारत ने वो अपने सपने को साकार कर लिया है। दोस्तो यह समझ लिए कि अब हम बहुत ही चुनिंदा देशों की लिस्ट में आ गए हैं जो फाइब ट्रिलियन की एकॉनमी रखते हैं। वैलुएशन रखते हैं मार्केट की। दोस्तो इससे कई चीजे क्लियर होती हैं एक तो दोस्तो अभी आपको याद होगा प्रधान मंत्री नरेन मोदी जी ने एक इंटरव्यू दिया था। उस इंटरव्यू में वो कह रहते हैं कि अभी चार जून को जो लोकशभा चुनाओं के रिजल्ट आने वाले हैं। उस रिजल्ट के बाद स्टॉक मार्केट में अब देखेगा एक अलग तरह की ही गती देखनों को मिलेगी। दोस्तो उनका तो इंटरव्यू अभी आया है और अभी चार जून अभी काफीड दूर है। उससे पहले ही मार्केट में एक जबजस्त उचाल आ गया है। और यह देखिए इंडिया की जो मार्केट है वह 5 1000000 की मतलब बं गई है मार्केट वैल्यू और आभी क्या है कि कुछ दिन पहले कि मार्केट थोड़ा सा स्लो चल रहा था आभी चुनाओ चल रहे थे तो थोड़ा सा स्लो चल आला कि अभी भी चुनाओ चल रहे हैं लेकिन आज अचानक से जो न्यूज आई है जो सामने से जो नंबर आए है इस्टॉक एक्षेंज के उसमें देखने को मिला है कि भारत की जो नॉमिनल सॉरी जो मार्केट वैल्लू है अब दोस्तो इसके माइने क्या क्या है यह तो हो गया दोस्तो इससे साफ समझ में आता है कि लोगों का मार्केट में भरोसा बढ़ा है भरोसा किस चीच का भरोसा उनको यह बढ़ता है कि यह मार्केट इस्थे रहे और यह आगे और जाएगी आगे और बढ़ेगी लोगों को इससे और अच्छे रिटन मिलेंगे और वह अच्छा प्रॉफिट कमाएंगे यह दोस्तों लोगों को भरोसा को दिखाता है अभी यह समझ लिए कि हमारे यहां जो भी कंपनियां लिस्टेड हैं उनकी अच्छी खासी वैलिवेशन चल रही है इट मिल्स कि वह अच्छा अप ब्यक्ति भी जिशी अन्वेस्टर भी इंडिया में आकर इंवेस्टमेंट कर रहा है और करना काक्तार करना चाहते हैं कटार में कई बड़ी कंपणिया जिए ब्लम करने के लिए जैसे कि अभी हमने देखा मुझा sacrifice चाहता तक समय पहले एलन मस्क को टेसला को इंडिया में लाना चाहते हैं और भारत में निवेश करके भारत के growth जर्णी में सहिवागी होना चाहते हैं ऐसे ही दोस्तों तरीके से सेमीकंडूक्टर थरा नंडिया में इंवेस्टमें namड करता थ May न चाहती मार्केट और ज़्यादा ऊपर जाती है उसकी वैल्यवेशन और बढ़ती है साथे-साथ जब पैसा आता है तो इंडिया में जब इन्वेस्ट होता है तो इससे मैं कई प्रोजक्ट कम्पलीट किया जाते हैं तो वह प्रोजक्ट कम्पलीट करने के लिए लोगों की जरूरत ह वह करने के लिए लोगों को रोजगार मिलता है इससे यह समझ लिए एक तो रोजगार की शमस्या का खतम होती है दूसरा हमारा जो प्रोजेक्ट कंपलीड होते हैं उससे अरथ-ब्योस्ता का जो आगे बढ़ने का सिलसला या वह और ज्याद़ तेज बढ़ता है उसको और ज प्रोजेक्ट करेंगे अपने इंट्रस्ट्रक्ट्टर को ठीक करेंगे अपने रोजगार जन्रेट कर रहा है और उसी पैसे जो रोजगार आ रहा है उसी से उन लोगों को सैलरी मिलने वाली है दोस्तो ये भारत के लिए बहुत ही बड़ी बात है बहुत ही सेलेक्टड लोगों में भारत हास सामिल होचुका है 5 ट्रिलिन दोस्तों, यह सपना हुआ करता था आज सुचिए सपना जब सब्कार हो रहा है भारत के लिए मतलब कितनी गर्व की बात है अभी दोस्तों चार जून आया नहीं है अभी चार जून को रिजल्ट आएंगे रिजल्ट आने के बाद अगर मोधी सरकार फिर से आ जाती है और एक अच्छे मैंडेट के साथ आती है अगर उनको सीट्स जो लोग सबाकी है वो और ज्यादा अच्छी मिलती है इस तिर सरकार होती है तो बनी हुई बातल लोगों को विश्वास और ज्यादा बढ़ेगा और इस मार्केट की वैलू और भी ज्यादा बढ़ेगी दोस्तों अब यह समझ लिए कि लोगों ने अपने एक बर जब विश्वास दिखा दिया तो विश्वास कुश टाइम तक तो जरूर बन हो गई है दोस्तों अब इससे जुड़ और जो अपडेटड न्यूज आएगी मैं आपके लिए अपडेटड वीडियो लेकर आऊंगा धन्यवाद